तो दोस्तों, आज हमात करेंगे कि Cloud Computing क्या होता है? Cloud Computing एक ऐसी टेखनालोजी है जिसमें डेटा और प्रोग्राम को इंटरेनेट में स्टोर और एक्सेस किया जाता है. दोसरे शब्दों में कहें तो, Cloud Computing एक तक्नीक है जिसके द्वारा डेटा या इंफर्मेशन को इंटरेनेट की साहिता से स्टोर, मैनेज और रिट्रीव किया जाता है. Cloud Computing इस प्रकार की डिलिवरी होती है जिसमें इंटरेनेट पर होस्ट की गए सेवाएं शामिल हैं. Cloud Computing में कई प्रकार के रिसोर्स शामिल होते हैं जैसे की डेटा स्टोरज, सेलवर डेटाबेस, नेटवोकिंग और एप्लिकेशन. जब भी हम कोई डेटा कम्प्यूटर में स्टोर करते हैं तो हम उसे कार्ट डेस में स्टोर करते हैं. परन्तु, Cloud Computing के में द्वारा हम अपने डेटा को Cloud में स्टोर करते हैं. क्लावड में डिजिटल डिटा भरा रहता है और ये बहुत ही बड़े कम्पिटर पर स्टोर होता है जिने सर्वर कहा जाता है उधारन के लिए फेस्बुक पे हम जिन इमेजेस और फाइल्स को देखते हैं ये सब ही इमेजेस और फाइल्स क्लाउड पुछी स्टूर रहती है क्लाउड कंप्यूटिंग को विक्सत करने के लिए हार्ड डेटावेस और सौफ़वेर एप्लिकेशन का परयोग किया जाता है क्लाउड कंप्यूटिंग किसी बिजनस या फॉर्म के लिए काफी लोग पर ये तकनीक है क्योंकि यह खर्चों को कम करती है प्रोड़क्टिविटी को बढ़ाती है सुरक्षा को बहतर बनाती है और पफॉर्मेंस भी बढ़ाती है यह उन अगॉनाइजेशन के लिए भी एक बहतर विकल दो है जिने जादा मेमरी स्पेस की सुरॉत पढ़ती है और समझ समय पर बैक अप लेना पड़ता है इस तक्नीक में जो सीवाएं होती है वह प्राइवेट और पब्लिक दोनों ही तरीके से उपलग्द होती है इन सेवाओं को तीन कर्डिगरी में बाटा कया है पहला है IAS, दूसरा है PAS और तीसरा है SAAS Cloud Computing के उधारण है Google Cloud, Amazon और Microsoft Cloud Computing में डेटा को स्टोर करना और उसका बैक अप लेना आसान होता है इसमें जानकारी को शेयर करना भी आसान होता है इसमें यूजर इंटरनेट का इस्तमाल करके दुनिया में कहीं से भी Cloud पस्टोर की गई जानकारी को एक्सेस करना जा सकता है Cloud Computing में जिन सौफ़वेर और हार्डवेर का इस्तमाल किया जाता है उन्हें मैंटेन करने में भी गम खर जाता है इसमें यूजर मुबाइल के मान थे हमसे डेटा को एक्सेस कर सकता है इसमें यूजर जिन सेवाओ को खरेता है सिर्फ उसी के लिए उसे पैसेज देने पड़ते है Cloud Computing में बाकी सारा डेटा जैसे की Documents, Images, Video, Media सबी कुछ स्टोर करने के लिए जादा Memory Space मौजूद होता है यह है यूजर के डेटा को सुरक्षित रखने के लिए Firewall और Anti-Virus जैसे Applications और Software का यूज़ करता है जिससे उनका डेटा सुरक्षित रहता है और Privacy Maintain रहती है तो चलिए अब बात करते हैं Disadvantages के बारे में पहला Disadvantages का ये है कि Cloud Computing में यदि हमारे पास एक अच्छा Internet Connection नहीं है तो हम डेटा और फाइल्स को एकसेस नहीं कर सकते इसका सबसे बड़ा नुकसान है कि इसमें अपनी सेवाओं को एक कस्टमर से दूसरे कस्टमर के पास ट्रांसर करने के लिए Organization या Company को कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है हम सभी ये जानते हैं कि Cloud Computing को Service Provider की द्वारा Manage और Control किया जाता है जिसके कारण यूजर बहुत कम इसकी सेवाओं को Control और Access कर पाते हैं Cloud Computing सुरक्षा के मामल में तो अच्छे होते हैं लेकिन इसके बावजूर भी हमारे डेटा को Transfer करते वक्त Hackers डेटा को चोरी कर सकते हैं तो आज की वीडियो में इतना ही अगली वीडियो में हम सर्चा करेंगे कि Cloud Computing के क्या टाइप्स होते हैं यह आपको कैसी कैसी Services प्रवाइड करता है और इसके Real Life Applications